हाय एवरीवन, कैसे हो आप स्टूडेंट? सबका स्वागत है अपने इस चैनल Accounting guruji में। आज का टॉपिक आपने मेरे पीछे देख लिया होगा। काफ़ी सारे बच्चों की डिमांड आ रही थी कि सर b.com के एग्जाम है, हमें डर है कहीं हम फेल ना हो जाएं, क्या कोई Grace Marks पॉलिसी है, क्या Grace Marks मिलेंगे? और ये भी जो क्वेश्चन आ रहा था ना कमेंट में, अलग-अलग यूनिवर्सिटी के हिसाब से आ रहा था। कोई मुंबई यूनिवर्सिटी, कोई दिल्ली एसओएल, कोई चौधरी चरण सिंह सीसीएस यूनिवर्सिटी, कोई अपने बिहार से, कोई अपने कुरुक्षेत्र से, ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटी से कमेंट आ रहे थे। तो काफ़ी रिसर्च के बाद कुछ स्क्रीनशॉट भी मैं आपको स्क्रीन पर दिखाऊंगा, क्योंकि प्रूफ दिखाना जरूरी है, और कंप्लीट बताऊंगा कि कितने Grace Marks मिलते हैं कितने सब्जेक्ट में और आपको कितने मिलेंगे, मतलब कुल मिला के। और उसके अलावा वीडियो के एंड में आपको बताने वाला हूँ आज की अगर किसी की बैक आती है तो, वैसे मैं इस पर वीडियो नहीं बनाने वाला था, लेकिन क्वेश्चन जब आते हैं तो हमें उनकी क्वेरी सॉल्व करना पड़ता। तो कितने मतलब बैक जो है आपका कितने सब्जेक्ट पर आती है और कितनी बार आती है और किस यूनिवर्सिटी में क्या व्यवस्था है। देखो, सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, हमारे देश में सैकड़ों यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके ऊपर एक बॉस होता है जिसका नाम है UGC, university grant commission. Most of जो रूल होते हैं वो यूजीसी बनाता है, जो सबको फॉलो करने होते हैं, बट कुछ रूल यूनिवर्सिटी के अपने होते हैं, जैसे Grace Marks. लेकिन जब मैंने पता किया तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी के स्क्रीनशॉट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये मैंने गूगल पे जब सर्च किया तो बाकायदा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ये लिंक आए। इस पे देखो, यहाँ पर आपको कुछ एक जो कॉमन मिलेगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। बड़ा सिंपल सा फंडा है जो यहाँ पे बेसिकली है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप अगर दो सब्जेक्ट में आपके नंबर रहते हैं कम, ठीक है, एक होता है आपके अगर एक सब्जेक्ट में नंबर कम है, तो अगर आपके एक सब्जेक्ट में नंबर कम है तो उसमें आपको फाइव मार्क्स तक का जो है वो ग्रेस मिलेगा गाइस, ठीक है। ये व्यवस्था मैंने दिल्ली एसओएल, मुंबई यूनिवर्सिटी, सीसीएस यूनिवर्सिटी और काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में पता किया। बट ये वीडियो एक्सेप्शनल है, हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में हल्का हल्का सा कोई चेंजेस हो, तो मैं ये नहीं कह रहा इंडिया की सभी यूनिवर्सिटीज़ में, मैं जो कह रहा हूँ कि अगर कहें कि मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में सेम रूल होगा, हल्का सा चेंज हो सकता है। क्या रहता है Grace Marks, पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, Grace Marks जो दिया जाता है वो एक सब्जेक्ट में या मैक्सिमम दो सब्जेक्ट में दिया जाता है। अगर आप तीन सब्जेक्ट में आपके नंबर कम है तो फिर आप फेल हो जाओगे, फिर आपको Grace Marks नहीं मिलेगा। अगर आपके किसी एक सब्जेक्ट में नंबर कम है, वो भी कितने अभी क्लियर कर देता हूँ, दो सब्जेक्ट में नंबर कम है तो आपको Grace Marks मिल जाएगा और आप पास हो सकते हो, जिसका आपका रिजल्ट में कोई कंक्लूजन नहीं होगा, कोई वेरिफिकेशन वहाँ पर क्लियरिफिकेशन नहीं होगा। अगर आप एक सब्जेक्ट में आपके पाँच नंबर की ज़रूरत है मैक्सिमम तो आपको मिल जाएंगे। जैसे आपके ट्वेंटी एट मार्क्स आगे, आपके ट्वेंटी नाइन मार्क्स आगे, आपके थर्टी आगे, थर्टी वन आगे, या आपके, ठीक है, इस कंडीशन में आपको पाँच नंबर मिलके आप पास हो सकते हो। अगर आप दो सब्जेक्ट में फेल हो तो आपको मिलाकर अगर दो सब्जेक्ट में तीन तीन नंबर चाहिए या टोटल मिलाकर पाँच चाहिए तो आपको मिल जाएंगे। तो यानी कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो पाँच नंबर का grace marks यूनिवर्सिटीज़ देती हैं और ये मैक्सिमम कंडीशंस में होता है। अगर आप एक में या दो सब्जेक्ट में किनारे पर हो, आपको दो चार नंबर की ज़रूरत है तो आपको मिल जाता है, आप पास होके आगे पहुंच जाते हो तो। लेकिन अगर आप तीन सब्जेक्ट में नंबर आपके कम रहे, मान लो आपके तीन सब्जेक्ट में दो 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 नंबर कम है या तीन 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 नंबर कम है, तब आपको कोई मार्क्स grace marks नहीं मिलेंगे। तब ऐसा भी नहीं होगा कि दो में grace marks मिल जाए, एक में आपको फेल दिखा दी जाए, आप तीनों में ही फेल दिखाए जाओगे। समझ गए? क्लियर हो गया? यस। अगर आप फिर भी कोई क्वेरी आएगी तो कमेंट कर देना। ये जो थी मैक्सिमम आपको मैंने स्क्रीनशॉट दिखा दिए, ठीक है, जो जो grace marks के ऊपर रूल्स है वो आपको पता लग गए होंगे। अब बात करते हैं कि देखो कुछ यूनिवर्सिटीज़ क्या है grace marks देती हैं, डिस्क्लोज करती हैं, उनकी वेबसाइट पे है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में grace marks मिलता है बट उनकी वेबसाइट पे कहीं कंक्लूजन नहीं है। मैंने कुछ यूनिवर्सिटी के मेरे फ्रेंड हैं उनसे भी बातचीत की तो उनका कहना भी ये था कि हम लोग तो बस कॉपी चेकिंग कर देते हैं, जितने मार्क्स हमारे कॉपी के हिसाब से बैठते हैं हम उसमें मेंशन कर देते हैं। ये काम एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट का होता है कि भाई उन्हें कैसे मैनेज करना है, और <clears throat> यूनिवर्सिटी का होता है कि कैसे उन्हें मार्क्स देने हैं। ओके क्लियर। अब बात करते हैं बैक की। कुछ बच्चों को क्वेश्चन था कि सर बैक कितनी बार दे सकते हैं, बैक होता क्या है? अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल होते हो तो यूनिवर्सिटी में रूल होता है कि आपको नेक्स्ट ईयर ट्रांसफ़र तो कर दिया जाएगा, यानी कि आपको प्रमोट कर दिया जाएगा अगली क्लास में। जैसे आप b.com 1st year में, सपोज मैं नहीं चाहता किसी बच्चे की आए, सपोज किसी बच्चे की बैक आ फेल हो गया कोई बच्चा दो सब्जेक्ट में या तीन में, और वो नेक्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में चला जाएगा, एडिशन उसका हो जाएगा, बट उसे सेकेंड ईयर के साथ साथ फर्स्ट ईयर के जिस सब्जेक्ट में वो फेल था उसके एग्जाम दोबारा से देने होंगे मिड सेशन में, अक्टूबर सितंबर नवंबर दिसंबर के आसपास, ठीक है। उस कंडीशन में आप उसको पास कर लेते हो तो आप अच्छी बात है, सेकेंड ईयर में आ ही गए हो। अगर आप पास नहीं कर पाते हो तो दोबारा से आपको फिर एग्जाम देना पड़ेगा। मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में दो बार बैक आ सकती है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में बैक केवल एक बार रहती है, इससे ज़्यादा कहीं नहीं होती। लेकिन अगर आपको इससे ज़्यादा कोई जानकारी है तो कमेंट करके ज़रूर से बताना, ताकि हमारे जो भाई बहन हैं कॉमर्स वाले बच्चे उनको सपोर्ट मिले, उनको कोई नॉलेज गेन हो। तो आई होप आपको वीडियो आपकी अच्छी लगी होगी। मैं ऐसी ऐसी आपके लिए दासों से वीडियोस बनाता रहता हूँ। अगर आप भी और वीडियोस देखना चाहते हैं कॉमर्स से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें। और हमारा टेलीग्राम भी चैनल है Accounting guruji के इसी नाम से ही, टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए। Thank you very much.